सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इन्फिनिक्स की तरफ से नया स्मार्टफॉन लाँच होने के लिए तयार है उस स्मार्टफॉन का नाम है इन्फिनिक्स नोट सेविन सीरीज स्मार्टफॉन मैनुफेक्चरिंग कमपनी इन्फिनिक्स ने लेटस्ट नोट सेविन सीरीज को पेश किया है इस सीरीज में नोट सेविन और नोट सेविन लाइट स्मार्टफॉन शामिल है हलाकि company ने दोनों smartphone को officially अभी launch नहीं किया है लेकिन दोनों को official website पर list कर दिया गया है और जल्द ही launch होने वाला है वहीं users को दोनों smartphone में दमदार battery processor और display का support मिलता है Infinix Note 7 और Note 7 Lite की price की बात करें तो Infinix ने दोनों smartphone की price और availability को लेकर किसी तरह की कोई information नहीं दी है उम्मीद की जा रही है कि company जल्द Note 7 और Note 7 Lite की price का भी एलान करेगी Infinix Note 7 smartphone की specifications की बात करें तो इस phone में 6.95 इंच की HD Plus Infinity O display दी गई है जिसका resolution 720p x 1640p दिया गया है साथ ही इस phone में बहतर performance के लिए Octa-Core MediaTek Helio G70 processor दिया गया है और इसमें 6GB RAM और 128GB internal storage दी गई है और इस phone में Android 10 operating system दिया गया है Infinix Note 7 series के smartphone के camera और battery features की बात करें company ने इस phone में quad camera दिया है जिसमें 48MP का primary camera और 2MP का macro lens और 2MP का depth sensor और एक low light sensor मौझूद है लेकिन अब तक front camera की जानकारी नहीं मिली है वहीं दूसरी तरफ users को इस phone में 18W की fast charging का support मिलेगा और इसके साथ ही इसकी battery 5000mAh की दी गई है Infinix Note 7 Lite के features की बात करें तो इसमें 6.6 inch की H80 Plus Infinity O display दी गई है जो punch hole cut out के साथ आता है साथ ही सब्सक्राइब बहतर performance के लिए Octa Core MediaTek Helio P22 प्रोसेसर दिया गया है और इसमें 4GB RAM 128GB internal storage दी गई है वहीं एफॉन Android OS 10 पर रन करता है Infinix Lite के camera की बात करें तो इसमें भी same camera ही दिया गया है और battery capacity भी same ही है Infinix Note 7 की तरह तो अभी ये smartphone official तोह पर launch नहीं हुए है फिलाल company की website पर list किया गया है जैसी launch हो जाएंगे हम आपको बता देंगे फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स फर वाचिंग इस वीडियो थैंक्स